नमस्कार दोस्तों, इस वक्त की तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं दोस्तों, जहां पर एक एक करके सभी बड़ी खबरें आप तक आगे इसी वीडियो में पहुंचाएंगे। दोस्तों, जहां पर जानेंगे कि वसुंधरा राजे ने मोदी से मिलने से ही कर दिया है मना, मचा हड़कंप, राजस्थान में बड़ा उलटफेर। बाबा बालकनाथ की भी छुट्टी हो चुकी है, वसुंधरा राजे ने कर दिया बड़ा खेल, गहलोत ने मोर्चा संभाल लिया है। तो वहीं दोस्तों अगली खबर में जानेंगे कि नतीजों पर जो सवाल उठ रहे हैं उसके बीच में कोर्ट ने चुनाव आयुक्त पर ठोका जुर्माना। पूरी खबर आप तक विस्तार से पहुंचाएंगे। इसके साथ ही मोदी को लेकर के दावा किया गया है कि शाह हो सकते हैं पीएम उम्मीदवार, वहीं बड़ा दावा सामने निकल के आया है। और इस बीच मध्य प्रदेश से भी चौंकाने वाली खबर आ रही है दोस्तों, एमपी में भी उलटफेर, शिवराज की छुट्टी, Rahul Gandhi ने मोर्चा संभाला है। इसी प्रकार की तमाम बेहद बड़ी खबरें मुख्य समाचार आप तक आगे इसी वीडियो में पहुंचाएंगे। खबरों की तरफ दोस्तों बढ़ने से पहले अगर आप लोग भी यही मानते हैं कि देश में एक स्वस्थ लोकतंत्र के लिए ईवीएम के बजाय बैलेट पेपर से चुनाव होना चाहिए, तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों और कमेंट बॉक्स में hashtag we support ballot paper जरूर ही कमेंट कीजिएगा। पहली जो खबर आ रही है बताते चलें, बड़ी खबर दोस्तों सामने निकल के आ रही है, जहां पर एक तरफ मध्य प्रदेश चुनाव नतीजों को रद्द करने की मांग को लेकर के CJI को वकीलों के द्वारा पत्र याचिका भेज दी गई है और वहीं जल्द ही इस पर सुनवाई भी हो सकती है। इसमें आरोप लगाया गया है कि विभिन्न तरह की 15,000 अनियमितता की शिकायतें चुनाव आयोग से की गई थी, लेकिन चुनाव आयोग ने कोई भी कार्रवाई नहीं की। चुनाव आयोग को ईवीएम टेम्परिंग, सीसीटीवी बंद हो जाने व अन्य प्रकार की शिकायतें दी गई थी। ये 15,000 शिकायतें चुनाव आयोग के पोर्टल पर भी मौजूद हैं और इसमें आरोप लगाया गया है कि इन शिकायतों को यहां पर निपटाए बिना ही चुनावी नतीजे जारी कर दिए गए। और इन सब के बीच में एक जो चौंकाने वाली खबर दोस्तों आ रही है वो आप लोगों के लिए जानना जरूरी है। पंचायत चुनावों की जानकारी देने में राज्य चुनाव आयुक्त नाकाम हुए हैं। हाई कोर्ट ने ठोका पचास हजार का जुर्माना और कहा कि जेल जाने के लिए तैयार रहिएगा। पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट ने हाई कोर्ट के आदेश के बावजूद पंचायत चुनावों को लेकर के ठोस जवाब ना देने पर पंजाब के राज्य चुनाव आयुक्त पर पचास हजार रुपए का जुर्माना लगाया है। हाई कोर्ट ने उन्हें एक सप्ताह की मोहलत देते हुए स्पष्ट कर दिया है कि यदि चुनाव कार्यक्रम की जानकारी नहीं दी गई तो राज्य चुनाव आयुक्त जेल जाने को तैयार रहे। ये यहां पर देख सकते हैं कि हाई कोर्ट ने फटकार लगा दी है। चुनाव आयोग जो देश के अंदर बेलगाम हो रहा है उस पर लगाम कसने की तैयारी अब कोर्ट ने कर ली है। ये यहां पर दोस्तों खबर आई है। तो वहीं अगली जो अपडेट आ रही है राजस्थान से आ रही है, बेहद ही चौंकाने वाली खबर है। आप लोगों को यहां पर बताते चलें, राजस्थान में वसुंधरा राजे ने उड़ा दी है बीजेपी के केंद्रीय नेतृत्व की नींद। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को बताते चलें, कहा जा रहा है कि वसुंधरा राजे की वजह से ही मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री के नामों पर फैसला नहीं हो पा रहा है और इस बीच यहाँ पर बड़ी खबर भी सोशल मीडिया पर तेजी से चल रही है कि कांग्रेस के समर्थन से वसुंधरा राजे बन सकती है राजस्थान की मुख्यमंत्री। गुप्त सूत्रों से खबर चर्चा लगातार जारी है। बताते चले कि बीजेपी का केंद्रीय नेतृत्व वसुंधरा राजे को मुख्यमंत्री बनाने पर किसी भी कीमत पर तैयार नहीं हो रहा है। और इन सब के बीच में यहाँ पर बताते चले, वसुंधरा राजे के समर्थक विधायक पूरी तरीके से बागी हो गए हैं। उनका कहना है कि मुख्यमंत्री बनेंगी तो वसुंधरा राजे ही और किसी को वे समर्थन नहीं देंगे। इसके साथ ही मध्य प्रदेश से भी ऐसी ही चौंकाने वाली खबर आ रही है कि प्रहलाद पटेल हो सकते हैं अगले मुख्यमंत्री। उप मुख्यमंत्री के लिए कैलाश विजयवर्गीय और गोपाल भार्गव का नाम चल रहा है। नरेंद्र सिंह तोमर विधानसभा अध्यक्ष और सुमेर सोलंकी बन सकते हैं नए प्रदेश अध्यक्ष। इसके साथ ही शिवराज सिंह चौहान की छुट्टी होती हुई नजर आ रही है। शिवराज सिंह चौहान को कृषि मंत्रालय और वीडी शर्मा को केंद्र में बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है। यह यहाँ पर दोस्तों खबर आई है। लगातार बीजेपी के अंदर हड़कंप मचा हुआ है। मुख्यमंत्री की कुर्सी को लेकर के जंग जारी है। सात दिन का समय हो चुका है, लेकिन फिर भी अभी तक यहां पर तीन प्रदेशों की जनता को मुख्यमंत्री नहीं मिल पाया है। गोदी मीडिया में सन्नाटा छाया है। तो वहीं अब राहुल गांधी ने भी मोर्चा संभाल लिया है। आप लोगों को बताते चले, राजस्थान को लेकर के समीक्षा बैठक की गई है राहुल गांधी की तरफ से, जिसमें केसी वेणुगोपाल, कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे भी शामिल हुए। बताते चले, चर्चा के दौरान पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा कि हिंदू मुस्लिम हो गया था, इसलिए हम लोग चुनाव हार गए। बीजेपी वालों ने जनता को आपस में ही बांट दिया था। इस पर राहुल गांधी ने कहा कि नहीं, ऐसा नहीं हुआ। अगर हमें पता होता कि राजस्थान में कांग्रेस इतनी अच्छी स्थिति में है कि हम चुनाव जीत सकते हैं तो हम और भी बेहतर तैयारी और मेहनत करते। ये यहाँ पर राहुल गांधी की तरफ से दोस्तों बयान आया है और अशोक गहलोत ने कहा है कि चुनाव में हिंदू मुस्लिम हो गया, इसलिए हम लोग चुनाव हार गए। आप लोगों के अनुसार आप लोग यहाँ पर जरूर बता सकते हैं कि अशोक गहलोत ने जो कहा है वो सही है या गलत। अपनी राय भी बताइएगा दोस्तों। अगली जो खबर आ रही है बेहद ही चौंकाने वाली है। 2024 में नरेंद्र मोदी बनेंगे राष्ट्रपति, अमित शाह होंगे पीएम। इस दिग्गज किसान नेता ने कर दी है बड़ी भविष्यवाणी, मचा है हड़कंप। जी हां दोस्तों, पांच राज्यों के अंदर हाल ही में चुनाव हुआ, जिसमें तीन राज्यों के अंदर बीजेपी जीती और इस बीच यहां पर लोकसभा चुनाव को लेकर के सभी पार्टियों ने तैयारी अभी से ही शुरू कर दी है। और इस बीच लोकसभा चुनाव को लेकर के एक दिग्गज नेता ने बड़ी भविष्यवाणी कर दी है, जिसके बाद यहाँ पर हलचल तेज हो गई है। पाँच राज्यों के विधानसभा चुनाव परिणामों को जहाँ एक और यहाँ पर लोकसभा चुनाव का ब्लूप्रिंट माना जा रहा है, लेकिन यहाँ पर इस पर कांग्रेस पार्टी का कहना है कि बीजेपी वालों को इतना खुश नहीं होना चाहिए, क्योंकि जनता ने हमें भरपूर वोट दिया है। भले ही ये वोट सीटों में तब्दील ना हुआ हो, लेकिन हमें बीजेपी से ज्यादा वोट मिला है। और वहीं ऐसे में भारतीय किसान यूनियन के नेता राकेश टिकैत ने लोकसभा चुनाव को लेकर के बड़ी बात कह दी है। राकेश टिकैत का कहना है कि अगले साल होने वाले लोकसभा चुनाव में अगर बीजेपी जीतेगी तो यहां पर नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री नहीं बनेंगे। राकेश टिकैत ने कहा है कि अगर धोखे से बीजेपी की सरकार बन भी गई तो यहां पर पीएम बदल जाएगा, क्योंकि बीजेपी अब नरेंद्र मोदी को पीएम नहीं बनाएगी। और वहीं उन्होंने कहा है कि नरेंद्र मोदी राष्ट्रपति का पद संभालेंगे, जबकि तत्कालीन गृह मंत्री अमित शाह को प्रधानमंत्री और यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ को गृह मंत्रालय की जिम्मेदारी मिलेगी। ये यहां पर राकेश टिकैत ने बड़ा दावा किया है। दोस्तों, आप लोगों की क्या कुछ राय है राकेश टिकैत के इस दावे पर, जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। अगली जो खबर आ रही है उसकी तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। कांग्रेस के सांसद धीरज साहू के मामले में कांग्रेस पार्टी ने अपने आप को किया है सांसद से अलग। जी हां दोस्तों, सांसद धीरज साहू के बिजनेस से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कोई भी लेना देना नहीं है। जयराम रमेश ने ट्वीट किया है, सिर्फ वही बता सकते हैं कि ये पैसा कहां से आया और उन्हें यह स्पष्ट करना भी चाहिए कि कैसे आयकर अधिकारियों के द्वारा कथित तौर पर उनके ठिकानों से इतनी बड़ी मात्रा में कैश बरामद किया जा रहा है। ये यहां पर कांग्रेस पार्टी की तरफ से भी पूरे मामले पर प्रतिक्रिया सामने निकल के आ चुकी है और कांग्रेस पार्टी ने सांसद धीरज साहू से पूरी तरीके से अपना पल्ला झाड़ लिया है और कहा है कि कांग्रेस पार्टी का उनसे कोई भी लेना देना नहीं है। और इस बीच यहां पर एक और बड़ी खबर जो आ रही है, बताते चलें, भरी संसद में रमेश बिधूड़ी ने आपत्तिजनक शब्द कहे थे दानिश अली को, लेकिन रमेश बिधूड़ी पर कोई भी कार्रवाई नहीं की गई। लेकिन इस बीच जो खबर आ रही है, बताते चलें, दानिश अली पर कार्रवाई देखने को मिली है। मायावती ने बीएसपी से उनको बाहर कर दिया है, जिसके बाद सोशल मीडिया पर कई तरह के सवाल यहां पर उठ रहे हैं बीएसपी पर, और लोग कह रहे हैं कि मायावती ने यह तो साबित कर दिया है कि वे बीजेपी की बी टीम है। रमेश बिधूड़ी से माफी मंगवाने की सजा आखिरकार दानिश अली को मिल ही गई। अब मत कहना कि मायावती बीजेपी की कठपुतली नहीं है। दानिश अली को यहां पर बीएसपी से निष्कासित कर दिया गया है मायावती की तरफ से। ये यहां पर दोस्तों इस समय की आज की तमाम बेहद बड़ी खबरें थी, मुख्य समाचार थे दोस्तों जो हमने आप लोगों तक पहुंचाए। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों, ज्यादा से ज्यादा इन खबरों को, मुख्य समाचारों को शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों में, और चैनल पर न है तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।